Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
ये जितने भी हमारे समण संघी डॉक्टर कंचन दत्ता जी को जो कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं, साधुवाद दे, दे रहे हैं, वो कब साधुवाद लेंगे, कब अपने आप के लिए वो तैयार करेंगे, उन्हें भी अपने आप को तैयार करना है, क्योंकि सन 2022 में कम से कम 220 कंसेप्ट बताने वाले परफेक्ट होने चाहिए। अभी लगभग 21 की लिस्ट आई है, 21 लोग तैयार हो गए हैं जो कंसेप्ट को बता, अच्छी तरह से बता देते हैं। जो लोग कंसेप्ट को अच्छी तरह से बता रहे हैं, वो कंसेप्ट को अच्छी तरह से सुन भी रहे हैं और वो सुनने के बाद में इसका दिन भर चिंतन भी कर रहे हैं। जो चिंतन करेगा, जो दिमाग में, मन में 24 घंटे इसके बारे में सोचेगा, उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, वो बहुत अच्छा बोलेगा। जैसे डॉक्टर कंचन दत्ता जी हैं, सुन सुन के, सुन सुन के वो इतनी परफेक्ट हो गई कि अब वीडियो भी बना रही हैं, और ये वीडियो सबको बनानी पड़ेगी। ये वीडियो इसलिए बनानी पड़ेगी सबको, सबको पोस्ट इसलिए दिखनी पड़ेगी क्योंकि मीडिया आपकी मदद करने नहीं आएगा। जो माध्यम है, जो मीडिया है, चाहे वो मेन स्ट्रीम का मीडिया है और चाहे वो अपना मीडिया है जिसको हम एस सी, एस टी, बहुजन, मूल निवासी या समण लोगों का मीडिया बोलते हैं, वो हमारी मदद नहीं करेगा। हमने जब एक बार प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी वी द पीपल की शुरू में, लगभग साल से ऊपर हो गया, जब कोविड स्टार्ट हुआ था उस समय की थी, 2020 की फरवरी में, जनवरी फरवरी के बीच में। तो उनको हमने बुलाया। बुलाने के बाद क्योंकि उनका सबका परिवार होता है, उनका पेट होता है, तो वो जब आते हैं तो उनको खर्चा देना होता है, तो लिफाफे में रख के कुछ पैसा उनको देते हैं, उनके आने का जाने का, कुछ ऊपर से वो और भी लेते हैं। कई बार वो तय भी कर लेते हैं कि हम इतने आदमी आएंगे, इतना पैसा लेंगे, तो वो पैसा हम लोगों ने इकट्ठा करके दिया उनको, मगर उसका लाभ नहीं हुआ। लाभ इसलिए नहीं हुआ कि उनका तो प्रोफेशन है, वो क्या वीडियो लगाएं क्या ना लगाएं, वो चले या ना चले, हमारा पैसा चला गया, लोगों तक बात पहुंची नहीं, कोई फायदा हुआ नहीं। ये जितना भी मीडिया काम करता है, चाहे नेशनल मीडिया है, मेन मीडिया है, या फॉरेन का मीडिया है, विदेशी मीडिया है, या लोकल मीडिया है, या अपना मीडिया है, चाहे वो अखबार छापने वाले हैं, चाहे वो पत्रिका छापने वाले हैं, चाहे वो नेट चलाने वाले हैं, चाहे वो ब्लॉग चलाने वाले हैं, चाहे वो वीडियो बनाने वाले हैं, चाहे यूट्यूबर हैं, चाहे पोस्ट करने वाले हैं, उन सभी का ये प्रोफेशन है। उनका पेट होता है, उनका परिवार होता है, उनके बच्चे होते हैं, इसलिए उनको पैसा चाहिए। और जो उनको पैसा दे देता है वो उसका काम शिद्दत से करते हैं, बड़ी मेहनत से करते हैं। उनको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये बात मूवमेंट की है या नहीं है, मिशन की है या नहीं है। ये उनका रोजगार है, ये उनका व्यापार है, ये उनका धंधा है। इसलिए जब उनसे हमने कई बार कहा तो उन्होंने यही कहा कि आपका बजट कितना है और कहाँ आप बुला रहे हैं। और बजट तो हमारा ज़ीरो हो गया क्योंकि we the people तो कभी पैसे लेता नहीं। तो ये समस्या आई कि हम अपनी बात को लोगों तक कैसे पहुंचाएँ, क्योंकि हमें सबको काम करना है और सबको जब तक काम नहीं करेंगे अपनी बात को पहुँचा नहीं पाएँगे। तो जैसे मैं वीडियो बनाता हूँ या ये जूम पर जो वीडियो बनती है, इन वीडियोस को हम काट काट के डाल देते हैं। तो जो वीडियो बना सकते हैं उनको अपना वीडियो बनाना चाहिए। वीडियो बनाना बहुत आसान है। अभी समण संघ के अंदर एक एक्सपर्ट लड़की है जो आपकी मदद कर, कर सकती है। वो समण संघ की एक तरह से एम्प्लॉय है, तो वो आपकी मदद कर सकती है वीडियो बनाने में, बताने में, सिखाने में, उसकी वीडियोस बन के आ जाएगी। जैसे डॉक्टर कंचन दत्ता जी हैं, वो मोबाइल उठाती हैं, रोज एक वीडियो बनाती हैं। जैसे डॉक्टर यूवी सिंह ने अब वीडियो बनानी स्टार्ट कर दी है, और भी लोग इस पाइपलाइन में हैं। दस हजार लोग हमको चाहिए, मगर जो वीडियो नहीं बना पा रहे हैं वो इन लोगों की सबकी वीडियो को लगातार लगातार भेजें। इसको आदत में डालने कि सुबह आधा घंटा ये एक्सरसाइज करनी है कि वीडियो भेजनी है, शाम को फिर एक्सरसाइज करनी है कि लिंक भेजना है, वीडियो भेजनी है। और ये जैसे रोटी खाते हैं सुबह दोपहर शाम, और जैसे सांस लेते हैं चौबीस घंटे, वैसे ही ये काम करना है। क्योंकि आज के समय में हमारे पास में माध्यम है लोगों तक बात पहुँचाने का। ये माध्यम कब तक हमारे पास रहेगा, कब तक नहीं रहेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है, मगर जब तक है इसका इस्तेमाल करना चाहिए, जम के करना चाहिए। बाकी मीडिया वाले लोग कभी भी सारे संगठनों को ये नहीं कहेंगे कि आप इकट्ठे हो जाओ। आपने ये बात ध्यान दी हो या ना दी हो तो आप दे देना। जो भी मीडिया वाला हमारा बंदा मिलता है, या जो यूट्यूब चलाता है, या यूट्यूब पे हम जो जिनकी वीडियो देखते हैं, या जो पोस्ट आती हैं, या जो न्यूज आती हैं, उनमें वो कभी ये नहीं कहते कि समाज हमारा टूट रहा है, समाज हमारा बिखर रहा है, हम मारे जा रहे हैं, सारे संगठन एक होके आ जाए। वो क्यों नहीं कहेंगे? वो इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि उनका ये प्रोफेशन है, और इस प्रोफेशन के तहत में अगर सारे लोग एक हो गए, सारे संगठन एक हो गए, तो उनको अलग-अलग पैसे नहीं मिलेंगे। सपोज जैसे सारी राजनीतिक पार्टियाँ समण समाज की, समण संघ की, समण के जितने भी लोग हैं, S C, S T, OBC, उनकी एक पार्टी बन जाए, राजनीतिक पार्टी। तो एक राजनीतिक पार्टी चाहे प्रचार करे ना करे, लोगों को पता है कि ये पार्टी उनकी है, तो वो मीडिया के पास जाएँगे नहीं, चाहे कोई सा मीडिया हो, चाहे मेन मीडिया हो, चाहे अपना मीडिया हो, चाहे लो, लोकल मीडिया हो, तो वो पैसा देगी नहीं उनको, तो उनका काम कैसे चलेगा। मान लो सारे धम के लोग एक हो जाएँ और धम का एक संघ बन जाए, तो धम के संघ को अपना प्रचार करने की जरूरत नहीं है। धम के जो लोग हैं वो क्यों प्रचार करेंगे? मगर अभी सब अपना अपना प्रचार करते हैं, नेतागिरी करते हैं, अपना वीडियो बनवाते हैं, अलग अलग वीडियो आती है।
जैसे सारे के सारे सामाजिक संगठन हैं, अगर वो सारे सामाजिक संगठन एक हो जाए तो मीडिया की ज़रूरत रहेगी नहीं। तो मीडिया की ज़रूरत नहीं रहेगी तो मीडिया का पेट कैसे भरेगा? इसलिए मीडिया ये बात जानते हुए भी कि सारे लोगों का एक होने में समाज का फ़ायदा है, वो ये बात नहीं कहेगा क्योंकि उसका फ़ायदा नहीं है, उसका नुकसान है। इसलिए आप उससे ज़िंदगी में उम्मीद मत करना कि वो कभी ये बात कहेगा कि सारे संगठन एक हो जाए। वो कभी कभार कह देगा वैसे ही, मगर इसलिए मीडिया के लोगों को हम लगातार लगातार भेजते रहते हैं और जितनी हम सभाएँ करते हैं, जितना भी हम मीटिंग लगा रहे हैं, उसमें मीडिया के लोग नहीं आते। एक बार बुलाया था हमने, जब राजेंद्र पाल एडवोकेट के यहाँ पर चार बटे आठ राजना मार्ग पे जो मीटिंग हुई थी अगस्त में तो वहाँ वो लोग आए थे। तो वो लोग इसलिए नहीं आए कि उनको वी द पीपल या समण संघ का कोई कंसेप्ट आगे तक पहुंचाना है। वो इसलिए आए थे कि मंत्री जी का इंटरव्यू लेना है, नेताजी का इंटरव्यू लेना है। तो नेताजी वहाँ मीटिंग चल रही थी, नेताजी के कान में वो आया, कुछ बोल के गया और नेताजी को अंदर ले गया, नेताजी अपना इंटरव्यू दे के और वो मीडिया वाले चले गए। उन्होंने नहीं पूछा कि वी द पीपल क्या है, कैसे है, क्योंकि पैसा नहीं है हमारे पास। हमने स्पष्ट कह रखा है, हमारे पास में लिफाफे नहीं है देने के लिए, पैसा नहीं है। मैं जहाँ पहले काम करता था, कई लोगों में देखता था, वहाँ सोने की चैन, वहाँ लिफाफे, वहाँ मीडिया के लिए दावत, वहाँ बढ़िया खाना, बढ़िया होटल, फाइव स्टार होटल में दावतें। मजबूरी है, मीडिया की सेवा नहीं करोगे, मीडिया मैन की सेवा नहीं करोगे तो वो आपकी बात को नहीं पहुंचाएँगे। यहाँ कौन सेवा करेगा? यहाँ तो सब संघ है, यहाँ तो सारे बराबर हैं, यहाँ तो आलतू फालतू पैसा है नहीं हमारे पास खर्च करने के लिए। और दूसरी बात, मीडिया से प्रचार कराने की हमें आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि हम सबको प्रचार करना है। अब हम सबको मीडिया कर्मी बनना है, हम सबको मीडिया मैन बनना है। तो मीडिया मैन बनने में मुसीबत क्या है, दुख क्या है, परेशानी क्या है? कुछ नहीं है। मोबाइल उठाइए और जैसे आप अपने घर में अपनी वीडियो बनाते हैं वैसे वीडियो बनाइए। आधा मिनट बोलिए, एक मिनट बोलिए, दो मिनट बोलिए, तीन मिनट बोलिए, जो बात आपको सबसे अच्छी लगी है वही वो बोलिए, एक लाइन अच्छी बोलिए अपने आगे आज इसको करिए। मोबाइल उठाइए, उसमें लिखिए, समण संघ पैसे नहीं लेता, समण संघ में ना कोई रसीद कटती है, ना कोई पर्ची कटती है, ना ही यहाँ कोई चंदा होता है, ना ही यहाँ कोई चंदे का धंधा होता है। कृपया समण संघ में आइए, समण संघ को देखिए और नीचे दो चार अपने फोन नंबर जो जो भी है छोड़ दीजिए या बता दीजिए, बोल दीजिए। ये वीडियो आप ऐसी की ऐसी उसको व्हाट्सएप पर डाल दीजिए। वी द पीपल में नेतागिरी नहीं होती, वी द पीपल संविधान को अपना नेता मानता है, वी द पीपल में जिंदगी में कोई व्यक्ति नेता बनेगा नहीं। ये वी द पीपल समण संघ की खास बात है। एक बार आइए, इसको देखिए, एक आध फोन नंबर डाल दीजिए, यहाँ के लोगों का डाल दीजिए, उसको भेज दीजिए, वायरल कर दीजिए, अपने ग्रुप में डाल दीजिए, अपने फैमिली में भेजिए, अपने घर में भेजिए।
एक पोस्ट बनाइए, पोस्ट बना के लिखिए, वी द पीपल में सब बराबर होते हैं, वी द पीपल में कोई ऊंच नीच नहीं होती है, यहाँ कोई मंच माला माइक नहीं होती है, बस इतना सेंटेंस लिखिए। और अगर ये वी का लोगो आपको मिल जाता है तो उसको लगा दीजिए, कहीं से काट पीट के नहीं लगाना आता तो कोई बात नहीं, एक आध फोन नंबर छोड़िए, उसे भेज दीजिए। इस काम को करने के लिए अगर आप किराए का आदमी ढूंढेंगे या मीडिया को ढूंढेंगे या ये उम्मीद करेंगे कि कोई और स्पेशल करेगा, तो आप यकीन मानना कि हमारी स्पीड बेशक आठ महीने में दुनिया के सारे लोगों से ज्यादा है, मगर अपना उद्देश्य प्राप्त करने के हिसाब से ये कछुए की चाल भी नहीं है, कछुए की चाल भी नहीं है। क्योंकि जब तक सारे नहीं लड़ेंगे, सारे नहीं बढ़ेंगे, तब तक संघ नहीं बढ़ सकता। एक आदमी दो आदमी की मेहनत से संघ नहीं बढ़ता, दस बीस आदमी की मेहनत से संघ नहीं बढ़ता, पचास आदमी की मेहनत से संघ नहीं बढ़ता, और पचास परसेंट आदमी भी काम करे तो भी संघ नहीं बढ़ता। संघ बढ़ता है जब सौ परसेंट आदमी काम करता है। सौ के सौ परसेंट लोगों को काम करना पड़ेगा। तो इस मीडिया से आपका चेहरा आगे जाएगा, आपकी वॉइस आगे जाएगी, आपका काम आगे जाएगा, तो आपकी पहचान भी बढ़ेगी। समण संघ आपको पहचान देगा, आपकी पहचान होगी। वो आपका उत्तरदायित्व है कि आप इस पहचान को निगेटिव ले जाते हैं या पॉजिटिव, मतलब इस पहचान का आप अच्छा फायदा उठाते हैं या खराब उठाते हैं, आपकी पहचान बनेगी, आपका नाम जाएगा, आपका चेहरा जाएगा, जाना चाहिए। समण संघ के हर व्यक्ति का चेहरा जाना चाहिए, हर व्यक्ति की वॉइस जानी चाहिए, हर व्यक्ति की आवाज जानी चाहिए। सौ के सौ लोगों की परसेंट की आवाज जाएगी तब आवाज बुलंद होगी। दस बीस पचास आदमी की आवाज को कोई नहीं सुनता आज के समय। ये नेता इतने सारे सत्तर साल से चिल्ला चिल्ला के चिल्ला चिल्ला के थक गए, पार्लियामेंट में चिल्लाते रहते हैं, मतलब पार्लियामेंट में नहीं सुनता कोई, यहाँ क्या सुनेगा। एक सौ इकतीस बताते हैं हमारे जो बड़े लीडर हैं, बाकी जो विधानसभाओं में है वो तो लगभग डेढ़ दो हजार के करीब हैं, और जो काउंसिलर वगैरह हैं उनका तो कोई गिनती नहीं है, और इतने सारे अफसर हैं, कोई नहीं सुनता, क्योंकि इतनी छोटी आवाज को सुनने का सिस्टम खत्म हो चुका है। तो ज्यादा आवाज चाहिए तो ज्यादा लोगों को काम करना पड़ेगा। तो आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो इसको ऐसा समझ लीजिए कि हमारा आदमी रोज व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे जब चैट करता है तो किसी से हिलक जाता है जो विरोधी विचार का होता है, जो उसके विचार का नहीं होता, और वो उस आदमी को जानता है ना पहचानता है, मगर उससे हिलक जाता है और उससे बहसबाजी करता है, आधी अधूरी जानकारी के साथ या पूरी जानकारी के साथ। सामने वाला मूर्ख होता है, आधी अधूरी जानकारी के साथ लगा रहेगा, उसके तथ्यों में जान नहीं है। हमारा आदमी तथ्यों के साथ लगा रहता है, मगर हमारे आदमी ने अगर कभी नोटिस किया हो इस बात को कि हर आदमी से कहीं ना कहीं कोई ना कोई आदमी हिलक रहा है, बातचीत कर रहा है, चैटिंग कर रहा है, तर्क वितर्क कर रहा है, तो ये जो दूसरे पक्ष के आदमी हैं इनको कौन ट्रेंड कर रहा है?
ये जो दूसरे पक्ष के लोग हैं, इनको कौन तैयार करता है? ये जो दूसरे पक्ष के लोग हैं, ये कौन सी जूम मीटिंग में जा रहे हैं? ये जो दूसरे पक्ष के लोग हैं, ये कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं? ये जो दूसरे पक्ष के लोग हैं, जो हमसे रोज तर्क वितर्क करते हैं, चाहे काम में करते हैं, चाहे बात में करते हैं, चाहे मोहल्ले में करते हैं, या पड़ोस में करते हैं, इनकी ट्रेनिंग कहाँ होती है? इनकी एक वाक्य बोला गया इनको बस, कि आपको हर वक्त अपनी विचारधारा के लिए बोलना है और लिखना है, बोलना है और लिखना है, बोलना है और लिखना है। सब्ज़ी भी खरीदता है आदमी, ना भी खरीदे, देखेगा मिर्च का मोल भाव करेगा, वहाँ भी दो सेंटेंस छोड़ देगा। आएगा तो ये, जाएगा तो ये, खाएगा तो ये, पिएगा तो ये। मतलब जो उसको विचारधारा पहुंचानी है, वो पहुँचा देगा। तो कितने सब्ज़ी खरीदने वाले आते हैं तो सब्ज़ी वाला परेशान हो जाता है तो फिर वो भी बोल देता है वही, आएगा तो ये, जाएगा तो ये, खाएगा तो ये, पिएगा तो ये, रोएगा तो ये। उसको नहीं पता है कि ये कौन है। वो जो लगातार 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 प्रचार होता है और जो प्रचार में लोग करते हैं, वो रट गई उसके दिमाग में बात कि ठीक ऐसे है जैसे जो रस्सी चलती रहती है, हालाँकि रस्सी सूत की होती है मगर पत्थर को काट देती है। तो ऐसे ही बार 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 जब रिपीटिशन होता है माइंड में तो बात पक्की हो जाती है। तो आदमी को सपने में वही दिखाई देता है, आएगा तो ये, जाएगा तो ये, खाएगा तो ये, पिएगा तो ये, रोएगा तो ये, सोएगा तो ये। तो इस बात के लिए हम बड़े कमज़ोर हैं, क्योंकि हम ये मानते हैं ये जो मंच से आदमी बोल रहा है, माइक से बोल रहा है, इसका काम है ये। ये जो आदमी पढ़ रहा है, लिख रहा है, जो हमारा बुद्धिजीवी है, इसका ये काम है। ये जो हमारा आदमी बार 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 हमारे पास आता है और बोलता है, इसका ये काम है। हम ये मानते हैं कि उसका ये काम है, क्योंकि हमारे दिमाग में सत्तर साल से ये बात डाली गई है कि जो लोग हमें बताने आ रहे हैं उनका काम है, और वो भी काम में लगे पड़े हैं, वो काम को बांटते नहीं है। वो काम को समितियों में, दायरे में, मोहल्ले में, पड़ोस में, सब लोगों में नहीं बांटते, खुद ही करते रहते हैं। उनको ये समझ ही नहीं है कि ये अकेले का काम नहीं है भाई, ये सबका काम है, हर व्यक्ति का काम है और हर जगह काम है, और इसकी बाकायदा ट्रेनिंग होती है। और वो ट्रेनिंग जो होती है वो ऐसे ही स्टार्ट होती है, एक बताने वाला है, उसकी सही सही बात रख लो, खराब खराब छोड़ दो, तर्क वितर्क करो, आगे देखो वो बात बता रहा है, क्योंकि एक बताने वाला हो सकता है झूठ बोले, तो दूसरे बताने वाले पास, तो तीसरे बताने वाले, तो चौथा, तो खुद भी देखो क्या है क्या नहीं है, तो तर्क करो, वितर्क करो, अच्छे लोगों को ढूंढो और उस बात को आगे बढ़ाओ। देखो कि वो महापुरुषों की बात से मैच कर रही है नहीं कर रही है, चेक करते रहो। बुद्ध ने तो साफ साफ कहा है कि हर बात को चेक करना चाहिए, तो चेक करते रहो, देखते रहो। और बाबा साहब ने जो प्रियम्बल दिया है, प्रियम्बल इसी बात का है कि देख लो कि ये बात लिबर्टी से, फ्रेटर्निटी से, जस्टिस से ठीक ठाक निकलती है या नहीं निकलती है। जो बात बताई गई है वो प्रियम्बल के अनुसार है या नहीं है, ये चेक है, प्रियम्बल चेक मशीन है हमारी, तो उसको आगे बढ़ाना चाहिए। तो मीडिया का इंतजार मत करना, पूरे समण संघ में मीडिया आपको आगे बढ़ाने के लिए, आपकी बात को बढ़ाने के लिए, आपकी वीडियो बढ़ाने के लिए, आपकी ऑडियो बढ़ाने के लिए, आपकी पोस्ट बढ़ाने के लिए नहीं आने वाला।
लाख रुपए भी अगर उसे दाब दोगे तो वो आ जाएगा तो टाइटल अपने हिसाब से लगाएगा। आप तो कहोगे इस बात के लिए कि समण संघ we the people ज़िंदगी में कभी किसी से पैसे नहीं लेता। और वो ये छापेगा कि समण संघ ने पैसे की बात की और बाकी खा जाएगा सेंटेंस। तो लोगों को लगेगा कि समण संघ पैसे की बात कर रहा है। मतलब इतना छापेगा बस। हमने बात की ना लेने की, हम उससे लड़ेंगे जाके, तूने हमारा टाइटल आधा क्यों डाला? तो कहेगा मैंने तो पूरा नहीं लिखा है, मतलब तो यही है ना कि समण संघ की बात की नहीं लेगा तो नहीं लेगा, नहीं लिखेगा, क्योंकि दूसरी पार्टी का हो दू, दूसरा कहीं का होगा, मन में कुछ खुड़ास होगी, कुछ होगी, तो उनसे सही काम की उम्मीद भी नहीं है। इसलिए हर व्यक्ति को ट्रेंड हो जाना चाहिए और ट्रेनिंग के लिए कोई फारसी की आंख नहीं है ये। जब पहला वीडियो मैंने बनाया था तो मुझे वीडियो बनाना नहीं आता था, तो क्या हुआ, मुझे धम्म पढ़ाना था। तो धम्म पढ़ाने के लिए मैंने सोचा धम्म थोड़ा मैं सीख गया हूँ, थोड़ा मेरे फादर ने बताया था, तो इसको लोगों को सरल भाषा में बताना चाहिए, तो लोगों का फायदा होगा, मेरे जैसे लोग जो परेशान हैं उनकी परेशानी दूर हो जाएगी, तो जानकारी बढ़ाएंगे तो अच्छा रहेगा। तो मैंने एक बहुत बड़ा कोई नेशनल नेशनल का कोई बंदा है उसको बुलाया, तो वो आ गया, नाम सुन के उसने वीडियो बनाया। तो उसने कहा था जी कि हमें हमारे लिए खाना खाएंगे हम और कुछ आने जाने का खर्चा लेंगे। मैं ठीक है, तो मैं घर से खाना ले गया बना के, उसके लिए बहुत बढ़िया खाना उसने खाया। खाना खाने के बाद कहने लगा जी कि पैसे दो। तो मैंने सोचा पास से दो तीन किलो, किलोमीटर से तो ये आया है, इसका कितना खर्चा हुआ होगा, तो मैंने पाँच सौ रुपए का नोट उसको दे दिया। तो कहने लगा जी पाँच सौ रुपए में क्या होता है? तो मैंने कहा भाई पाँच सौ रुपये तुमने आने जाने खर्चा कहा था, पाँच सौ रुपये तुम्हारे इतने लगे भी नहीं होंगे, टैक्सी से भी आओगे तो भी सौ डेढ़ सौ रुपये लगे होंगे। क्या जी नहीं नहीं दो हजार रुपये चाहिए, यानी एक वीडियो को भेजने के लिए दो हजार रुपये चाहिए। तो मैंने कहा भाई मैं दो हजार रुपये तो नहीं दे सकता, तो एक काम कर चार वीडियो बना ले, पाँच पाँच सौ की चार हो जाएंगी, तो मैं तुझे दो हजार रुपये दे देता हूँ। तो उसने कहा जी नहीं ऐसे नहीं होगा। फिर उसने एक बार और मैंने उसे रिक्वेस्ट की भाई ये धम का काम है थोड़ा भिजवा दे आगे। तो उसने कहा जी फलानी जगह बोट क्लब पे, प्रेस क्लब पे आ जाना। प्रेस क्लब पे मैं गया, उसने सुबह से शाम तक मेरे को इंतजार कराया प्रेस क्लब में, सुबह से शाम तक जान के। मैंने हर आधा घंटे में फोन किया और वो नहीं आया। वो इन्हीं इन्हीं मीडिया वाले लोगों में से है, तो उसने नहीं कराया। मैं घर आया तो बेटे ने कहा क्या बात है, तो मैंने कहा भाई वीडियो भेजनी थी, पूरा दिन खराब कर दिया और वीडियो नहीं बनी। तो उसने कहा कोई बात नहीं बैठो, उसने वीडियो बनाई। तो हर व्यक्ति जो जी मेल पे अकाउंट रखता है उसका एक यूट्यूब का चैनल फ्री में मिलता है। तो उसने वीडियो बनाई, यूट्यूब पे ला दी। फिर मैंने अपने एक नागपुर के दोस्त को, मीडिया वाले को फोन किया, उसने कहा जी मेरे को वीडियो भेज दो। मैंने उसको वीडियो भेजी, उसने कहा बहुत बढ़िया बनी है, और भेजो और भेजो और भेजो। बड़े आदमी था वो, आवाज इंडिया वाला, अच्छा आदमी है, अमन कांबले है, बहुत बड़े आदमी है, वो पैसे वैसे नहीं लेता वो।
तो उसने वीडियो लगाई वहाँ। तो मैंने कहा भाई ये वीडियो आप लगा रहे हो उसका तो धन्यवाद है, लोग देख रहे हैं, कोई हज़ार में चली, कोई लाख में चली, कोई पचास हज़ार में चली, लोगों ने देखी। तो मैंने कहा अगर वो ढूंढना चाहे स्पेसिफिक तो कैसे देखेंगे? कह रहे जी हमारी वीडियो ना एक दूसरे के ऊपर दब जाती है, इसलिए इसका बेहतर तरीका है कि एक साथ रहने के लिए आप अपना देख लो। तो बेटे ने चैनल बना दिया। हर व्यक्ति चैनल बना सकता है, उसका चैनल पहले से बना हुआ है, इसका कोई पैसा लगता नहीं है। मैंने वीडियो डालनी शुरू करी, लोगों को पसंद आना शुरू हुआ, काम चलने लगा, वीडियो बनने लगी, तो पता चला इससे पैसा भी मिलता है। 2000 अक्टूबर तीन से अट्ठारह से 2018 अक्टूबर तीन से स्टार्ट की थी, आज 700-800 वीडियो उसमें है और अब तक पचास हजार रुपये यूट्यूब मेरे को दे भी चुका है। एक बार यूट्यूब ने बंद भी कर दिया, कुछ लोगों ने बंद भी करा दिया। फिर मेरी वीडियो जितनी भी होती हैं वो मैंने कॉपीराइट फ्री रखी, उनको बाँध के नहीं रखा, तो बहुत लोग अपने अपने चैनल पर लगाते हैं। अब वी द पीपल की वीडियो हम दे रहे हैं, वी द पीपल की वीडियो आगे जा रही हैं, मगर मेरे अकेले के भेजने से या मेरे अकेले के यूट्यूब चलाने से या मेरे अकेले के पोस्ट करने से कोई क्रांति नहीं होने वाली। एक व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता। मैं दस हजार वीडियो भी बना दूँगा तो भी कुछ नहीं हो सकता। दस हजार लोग वीडियो बनाएँगे तो क्रांति होगी। इसलिए यहाँ जितने भी संगठन हैं या जितने भी लोग हैं, जो उनतीस लाख संगठन हैं, चार लाख एक्टिवेट हैं, उनमें कुछ लोगों ने अपना अपना यूट्यूब चैनल चलाया हुआ है, क्योंकि पैसा मिलता है यूट्यूब चैनल से। एक लाख लोग अगर यूट्यूब चैनल को देख लेते हैं तो लगभग सवा से लेकर डेढ़ हजार रुपये मिलता है। यानी कि अगर आपका एक साल के अंदर दस लाख लोगों ने देख लिया है तो लगभग पंद्रह हजार रुपये आपको मिल जाएँगे। विदेशी कंपनी है, अकाउंट में पैसा अपने आप आ जाता है, कोई चोरी नहीं है, कोई हेराफेरी नहीं है। तो जो मीडिया वाले लोग हैं ये लगभग छह छह लाख रुपए महीने कमाते हैं, आठ आठ लाख रुपए महीने कमाते हैं कई इनमें से, क्योंकि उनकी करोड़ों में चलती हैं। उनके टाइटल बड़े अजीब होते हैं। हम तो खैर मिशन मूवमेंट का चलाते हैं, वो तो उसमें बड़े घटिया घटिया टाइटल भी लगाते हैं, आकर्षक होते हैं, जो मन को बड़े पसंद आते हैं, वो काम हमारा नहीं है। तो आप इसको अपने घर में सबको यूट्यूब चैनल बनाइए और पोस्ट भेजिए। शुरू में दिक्कत आएगी, मगर आप बना के भेजिए, बना के भेजिए, लगाइए टाइटल वी द पीपल लगा दीजिए, चैनल का नाम कर दीजिए, समण संघ कर दीजिए। ये पानीपत के अंदर एजेंडा पास है, हाउस के अंदर एजेंडा पास है कि हर व्यक्ति को मीडिया मैन बनना है, हर व्यक्ति को मीडिया कर्मी बनना है, हर व्यक्ति को बात को फैलाना है। दो दो मिनट की, तीन तीन मिनट की, चार चार, अटकिए, हिचकिए, थोड़ा बहुत गलत भी बोलिए, कोई दिक्कत नहीं। एक वीडियो अगर गलती से गलत लग जाती है तो वो डिलीट हो जाती है, मोबाइल से डिलीट हो जाती है। मोबाइल में सारे फंक्शन है, जैसे हम मोबाइल चलाते हैं वैसे ही यूट्यूब का चैनल चलता है। तो ये काम कर लीजिए। इस काम को करेंगे तो आप ये मानिए कि हम जल्दी से इसको आगे बढ़ जाएँगे।
और अगर नहीं कर पाएँगे और हमारे पास मीडिया नहीं होगा तो आप कितनी भी मेहनत कर लीजिए, जब तक मीडिया आपके साथ नहीं होगा, आप खुद मीडिया मैन नहीं बनेंगे, ये कंप्लीट नहीं हो सकता, ये पूरा नहीं हो सकता। आज अगर वी the people समण संघ को लोग जानते हैं तो इसलिए जानते हैं कि हम जूम पर बैठे हैं। आज अगर वी the people समण संघ के लोगों को पहचान रहे हैं तो इसलिए पहचान रहे हैं कि उनकी वीडियो जा रही है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो पहचान है वो मेरी पहचान है, क्योंकि सबसे ज़्यादा वीडियो मेरी है, सबसे ज़्यादा चेहरा मेरा जाता है, सबसे ज़्यादा नाम मेरा जाता है, 2018 से जा रहा है। आप अगर आज से शुरू करेंगे तो आपका चेहरा भी जाएगा। तो जितने चेहरे वी the people समण संघ में होंगे उतनी मज़बूत हमारी वॉल होगी, दीवार होगी। एक व्यक्ति से दीवार नहीं बनती। कोई ये कहता हो मैं नेता हूँ जी, मैं पूरे संगठन का नेता हूँ, मैं एक राजनीतिक पार्टी का नेता हूँ, मैं एक सांस्कृतिक पार्टी का नेता हूँ, मैं एक सामाजिक संगठन का नेता हूँ, मैं उसका प्रधान हूँ। ऐसे प्रधान लाखों घूम रहे हैं, लाखों घूम रहे हैं। चार लाख तो एक्टिवेट हैं, चार लाख तो क्रियाशील हैं और उनतीस लाख और प्रधान है जो कागजों में छुपे बैठे हैं। अगर ऐसे प्रधानों से कुछ होता तो बहुत कुछ हो गया होता, ये नहीं हो सकता इनसे, क्योंकि सबको एक साथ वॉल में आना पड़ेगा, दीवार में आना पड़ेगा। ठीक ऐसे जैसे घर की बाउंड्री अगर हम बाँस की बनाते हैं तो हर एक बाँस को, एक एक बाँस को लगाएँगे तो बाँस की दीवार बनती है। कोई कहे कि एक बाँस से बाँस की दीवार बनती है तो भाई वो झूठ बोल रहा है, वो छदम आदमी है। एक बाँस से तो बाँस को ज़मीन में गाड़ के आदमी लटक ही सकता है उस पर और कुछ नहीं कर सकता, वो किसी काम नहीं आ सकता सिवाय इसके, या कुत्ते के मारने काम आएगा या कपड़े सुखाने काम आएगा, और किसी काम नहीं आ सकता। मगर अगर दीवार बनानी है बाँस की तो बहुत सारे बाँस चाहिएंगे। तो हर व्यक्ति को बाँस बनना है, अगर घर सुरक्षित करना है और घर दीवार बनानी है। कोई ये व्यक्ति सोचे कि मैं आगे बढ़ूँगा, इसको पीछे खींचूँगा, तो वो मूर्ख आदमी है। जो जिसको पीछे खींचेगा वो उसको भी पीछे खींचेगा। हम तो सारे पीछे खींच जाएँगे और इसीलिए तो पीछे खींच रहे हैं। इसलिए हम सबको तेजी से एक दूसरे को आगे बढ़ाना है, एक दूसरे के हाथ में हाथ बढ़ाना है। या कितनी अच्छी बात होती है, आज सुबह जब ये जब आठ बजे पोर्टल खुला तो यहाँ झगड़ा हो रहा था किस बात का, मैं करूँगा काम, मैं करूँगा काम, मैं करूँगा। यानी कि समण संघ में काम करने वालों की रेज है, काम करने वाले बहुत हैं। ये बहुत अच्छा साइन है कि अगर काम के लिए झगड़ा होता है, काम करने के लिए झगड़ा होता है, तो ये अच्छा संकेत है, ये शुभ संकेत है। काम के लिए झगड़ा होना चाहिए। मैं काम करूँगा, मैं काम करूँगा, मैं करूँगा, मैं करूँगा। अगर ये भावना हमारे अंदर आ चुकी है और ये दिखाई दे रही है तो हमें हराने वाला कोई है नहीं। हम तो जीतने के लिए पूरी तरह से तैयार बैठे हुए हैं, बस हमको सबके साथ आगे बढ़ना है और सबको आगे बढ़ाना है। ये सोच के आगे बढ़ाना है कि मैं पीछे रह जाऊँ तो कोई बात नहीं, मगर मेरे साथ के जो दो लोग हैं वो आगे बढ़ने चाहिए, तो हम सब आगे बढ़ेंगे। और अगर मैं ये सोचूं कि मैं आगे बढ़ जाऊँ और मेरे साथ के दो पीछे बढ़ जाएँ, तो मैं ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ सकता। ये प्राकृतिक नियम है, ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ सकता।
आगे सबको बढ़ेंगे तो सब आगे बढ़ेंगे, क्योंकि संघ तो सबका है, संघ में कोई लीडर तो होता नहीं, संघ में सारे लीडर हैं और कोई लीडर नहीं है। तो हर हर एक व्यक्ति को काम करना है और यहाँ मान सम्मान संघ में पूरा बराबर है, आप इसका पोस्ट बना सकते हैं। समण संघ के अंदर, वी the people के अंदर हम एक दूसरे को सर कह के बोलते हैं और जो फीमेल है उनको हम बहन जी कह के बोलते हैं। तो यहाँ कोई व्यक्ति आए और आके कहे कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ, रिटायर हूँ, बड़ा अफसर हूँ, या मैं बहुत बड़ा बुद्धिजीवी हूँ, या मैं बहुत बड़ा डिग्री होल्डर हूँ, या मैं प्रोफेसर हूँ, या मैं अलग तरह का व्यक्ति हूँ, या बहुत ज़्यादा पैसा है, तो भाई होगा समाज के लिए अच्छी बात है, समाज में सारे लोग काबिल होने चाहिए, ज़्यादा होने चाहिए, ये तो समाज के लिए अच्छी बात है। मगर इस बात के लिए वो ये उम्मीद करे कि कोई स्पेशल प्रिविलेज मिलेगा, कोई स्पेशल सम्मान मिलेगा, सम्मान तो मिलेगा, सम्मान तो एक दूसरे का सब करते हैं, सर सर करके बोलते हैं, मगर स्पेशल सम्मान नहीं मिलेगा। इसलिए कोई ज़मीन पे बैठने को हमारे साथ अगर तैयार नहीं है तो वो वी the people नहीं बना और वो बन भी नहीं सकता। तो जो वी the people बनेगा उसको साफ़ साफ़ कह दो, भाई ज़मीन पे बैठ सकता हो तो आजा, साथ में रहता हो तो आजा, रोटी को मिला के खा सकता हो तो आजा, अगर मिल बांट के कार में बैठ के चल सकता हो तो आजा, एक दूसरे को सम्मान के रूप में सर कह कह सकता हो तो आजा, एक दूसरे को बहन जी कह सकता हो तो आजा, एक दूसरे का सहयोग कर सकता हो तो आजा, और कुछ स्पेशल चाहिए तो भाई यहाँ क्या लेगा, अपना भी टाइम खराब करेगा और समण संघ के दो चार लोगों का मन भी खराब करेगा, यहाँ कुछ ना मिले। इससे बेहतर यह है कि जब ये समण संघ के लोग सब दीवार बना लेंगे तो तू अंदर बैठ जाना, तू भी संघ का आदमी है, तू भी समण संघ का आदमी है, कोई बात नहीं, एक आदमी ऐसा भी सही, दो आदमी ऐसे भी सही, ये सब टॉलरेट कर देंगे। इसलिए ये जो मीडिया वाला जो कंसेप्ट है, इस कंसेप्ट को 24 घंटे दिमाग में रखते हुए आप अपना वीडियो बनाना शुरू करिए और जारी करना शुरू कीजिए और एडिटिंग शुरू कीजिए। मैंने एडिटिंग करनी शुरू करी, मैं कुछ नहीं जानता था, क्योंकि आवश्यकता आविष्कार की जर्नी होती है, जो जो चीज की ज़रूरत पड़ती गई वो वो चीज मैं ढूंढता रहा। आजकल यूट्यूब पे सब मिल जाता है, कैसे करना है कैसे नहीं करना है। आप गूगल पे और यूट्यूब पे रोटी के अलावा सब चीज मिल जाती है। आप कुछ भी टाइप करो उस पर, कुछ भी टाइप करो, कुछ भी टाइप करो, आपको सब मिल जाएगा। आप ढूंढो, खाली उसका नाम डाल दो, मिल जाएगा। उसका इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो हर चीज आपको वहाँ मिलेगी। इसलिए मीडिया का फायदा आज के समय हमें 40% उठाना है। हम अगर रुपए में 60 पैसे काम करते हैं और 40% मीडिया का काम नहीं करते हैं तो हम 100% काम जिंदगी में नहीं कर पाएँगे। आज के समय युद्ध जो लड़े जा रहे हैं वो मीडिया से लड़े जा रहे हैं। आज के समय युद्ध भाले से, बंदूक से नहीं लड़े जा रहे हैं, जानकारी से लड़े जा रहे हैं। इलेक्शन से पहले जब इलेक्शन होता है और कोई किसी नेता के बारे में झूठी खबर या झूठा फ़ोटो या कोई अश्लील फ़ोटो लग जाए, वह चुनाव हार जाता है। सिर्फ़ इस जरा सी बात के ऊपर कोई इस बात को नहीं देखता कि वो सच्चा है या झूठा है। बस उसका झूठा एक फ़ोटो लगा दिया और वो प्रचार कर दिया, तब तक तो इलेक्शन हो गया, वोट पड़ गई। कहते रहना बाद में कि झूठा था या सच्चा था तो काम खत्म हो गया। इसको बोलते हैं, ये वॉर है, ये मीडिया वॉर है। मीडिया वॉर में हम सबसे कमज़ोर व्यक्ति हैं। अगर हम सबसे ताकतवर बनना चाहते हैं तो मीडिया की ताकत सुनने वालों में और सुनाने वालों में, दिखाने वालों में और देखने वालों में होती है। यानी कि जिसके जितने ज़्यादा देखने वाले हैं, वो उतना ज़्यादा ताकतवर है। और जिसको जितना ज़्यादा दिखाने वाले हैं, वो उतना ज़्यादा ताकतवर है। तो देखने वाले तो हमें ये बनने चाहिए कि हम अपनी वीडियोज़ को खूब देखें, अपने पोस्ट को खूब देखें, अपनी ऑडियो को खूब सुने। और दिखाने वाले हम ये होने चाहिए कि हर व्यक्ति अपनी वीडियो बनाए, हर व्यक्ति अपनी पोस्ट बनाए, हर व्यक्ति अपनी ऑडियो बनाए और बेझिझक होकर बनाए और बहुत बढ़िया तरीके से बनाए। एक खराब जाएगी, दो जाएगी, तीन जाएगी, चौथी बहुत बढ़िया जाएगी। जैसे हमारे ए के सिंह जी हैं, ए के सिंह सर, हमें पता नहीं था कि ये इतना बढ़िया गाना गाते हैं, धम्म का, बाबा साहब का, मिशन का लाजवाब। तो मैं तो देख के बड़ा दंग रह गया जब इन्होंने वहाँ डॉक्टर्स की मीटिंग में गाना गाया। तो मैंने इनको कहा कि भाई इस कला को साथ लेके मत मरना, अपना यूट्यूब यूट्यूब चैनल बनाओ और इसके गाने गाओ और यहाँ मेरे को दे दो, यहाँ we the people का जो चैनल है इस पर लगा लगा देंगे और रोज we the people की बात को गा गा के गा गा के सुनाओ। तो लखपत सिंह जी हमारे, तो उन्होंने एक we the people के रूल के ऊपर एक कुछ लिखा, कविता लिखी। वो कविता उन्होंने वैसे लिखी, हमारे आदमी जानते नहीं ना, तो जो ऑपरेटर है इधर we the people में, मैंने उसको कहा कि भाई इसकी पोस्ट बना के डाल दो, तो उसने पोस्ट बना के वो दे दिया। अब वो पोस्ट बन गई, उसको फैलाना चाहिए, आगे बढ़ाना चाहिए। तो आपके मन में कोई कविता आ रही है, कोई भाव आ रहा है, कोई नियम आ रहा है, कोई दोहा आ रहा है, कोई छंद आ रहा है, कोई गाना आ रहा है, कोई कव्वाली आ रही है, कोई गीत आ रहा है, या आप अच्छा बोल सकते हैं या खराब बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं इस बात की, या कम बोल सकते हैं या ज़्यादा बोल सकते हैं, अंग्रेजी में बोल सकते हैं, मराठी में बोल सकते हैं, उड़िया में बोल सकते हैं, गुजराती में बोल सकते हैं। इसमें देर मत करना। क्यों देर नहीं करना, उसका कारण बताता हूं। एक वीडियो हमने यहां लगाया, S C S T O B C समण संघ। उस वीडियो को हमने प्रचारित किया। उस वीडियो को लगभग आज की डेट तक 2000 से ज्यादा लोग देख चुके हैं, लगभग 3000 के आसपास होने वाले हैं। तो 2000 वीडियो में इसमें डाटा आता है, तो हमने चेक किया कि उस उनतालीस मिनट की वीडियो को 25% लोगों ने पूरा देखा है। यानी कि 2000 लोगों में से 500 लोगों ने उस वीडियो को उनतालीस मिनट का पूरा सुना है। अब 500 लोगों की सभा करने के लिए लखनऊ में हमको कितनी मेहनत करनी पड़ी और हम वहां क्या मैसेज दे पाए, क्या नहीं दे पाए, मगर अपने ड्राइंग रूम में बैठ के 500 लोगों ने उनतालीस मिनट तक ये बात we the people समण संघ की सुनी। तो जो वीडियो मैंने भेजा उनको, तो कितने सस्ते में हमने उन लोगों को, 500 लोगों को we the people समण संघ बता दिया।
अगर मेरी तरह आप में से आज जैसे 177 लोग हैं, अगर 50 लोग बनाना शुरू कर दें तो 500 गुणा 50 हो जाएगा। तो 500 गुणा 50 तो सीधा सीधा पच्चीस हज़ार हो जाता है। तो पच्चीस हज़ार लोगों को हम एक दिन में मैसेज दे सकते हैं। तो कुछ उसमें अंदर आ जाएँगे, कुछ काम करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, और फोकट में, और पैसा और मिलेगा यूट्यूब चैनल पे तो पैसा भी मिलेगा, काम भी हो रहा है, तो इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। सारी दुनिया इसका फ़ायदा उठा रही है, हम क्यों नहीं उठा रहे हैं? क्योंकि हमको जानकारी नहीं है, थोड़ा हम झिझक इसमें रहती है, तो झिझक तोड़नी है, काम करना है। तो मीडिया की वीडियो बनाते समय कुछ बातें खास ध्यान रख लेना। एक तो आपने दुश्मन दुश्मन नहीं करना है, कोई भी वीडियो में दुश्मन दुश्मन नहीं आना है। एक आपने ब्राह्मण ब्राह्मण नहीं आना है, किसी का नाम नहीं लेना है, एक किसी के नाम से नहीं लेना है, एक सरकार को कुछ नहीं कहना है आपने। सरकार में जो लोग बैठे हुए हैं उनके ना नाम लेने हैं ना उनके बारे में बोलना है। आप सरकार सरकार तो कर सकते हो, मगर ये नहीं कह सकते कि सरकार ऐसी है या वैसी है, उसको उससे अवॉइड करना, क्योंकि वो सारे सारे जो वर्ड है इसमें फ़िल्टर होते हैं। एक इसमें जातियों के नाम मत लेना, आप जातियों के नाम लेंगे तो वो वर्ड इसमें फ़िल्टर होते हैं। एक धर्म का नाम मत लेना, फलाना धर्म ऐसा है, ये धर्म ऐसा है, वो धर्म ऐसा है, धर्म ये है, धर्म वो, वो मत कहना। तो कहोगे क्या? अगर आप मेरी वीडियो देखोगे तो ये शब्द नहीं मिलेंगे आपको। हम ब्राह्मण का इस्तेमाल करते हैं, बाहर से आए हुए लोग हैं। सरकार को कुछ कहना होता है तो कहते हैं सरकार का ये काम है। तो इस तरह से हम चलाते हैं, क्योंकि ये वर्ड फ़िल्टर हो जाते हैं तो वीडियो रुक जाती है। दूसरा, वो ब्लैक लिस्टेड कर देते हैं तो वीडियो चलेगी नहीं आपकी, तो करेगी नहीं, तो हमारा उसके बिना काम चलता है। तो कहना क्या है? कहना है हमारे बाबा साहब ने ये ये किया, हमारे पेरियार साहब ने ये किया, बुद्ध ने ये किया, कबीर ने ये किया, हमने ये किया, हम ये कर रहे हैं। अपनी बात रखनी है, अपने जो महापुरुष हैं उनकी बात रख रखनी है और शालीनता से रखनी है वीडियो में। दुश्मन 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 करके करेंगे तो दुश्मन का काम होता है, हमारा नहीं होता। हमको दोस्त ढूँढने हैं, दुश्मन में हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है। जिसके पास में बहुत ज़्यादा दोस्त होते हैं उसके तो दुश्मन भी आसपास नहीं होते, वो तो वैसे ही भाग जाते हैं सारे सारे। इस थीम पे हमको चलना है। इसलिए वीडियो बनाने का काम जितनी जल्दी से और जितनी जल्दी आप शुरू करेंगे उतनी जल्दी लोगों तक मैसेज जाएगा। एक वीडियो आज आपने बनाया और आपने ये सोचा कि मैं अभी नहीं बनाता, प्रैक्टिस करूँगा, लिखूँगा, देखूँगा, दस दिन बाद बनाऊँगा। तो आज अगर बना लेते तो दस दिन में उसको हज़ार लोग देख लेते, और दस दिन बाद बनाओगे तो फिर दस एक हज़ार लोग कम हो गए आपके, तो उसका फ़ायदा नहीं। दूसरा, कोई भी आदमी परफेक्ट नहीं है। कोई आदमी ये कहे मैं वीडियो जब बनाऊँगा, जब मैं परफेक्ट हो जाऊँगा, अच्छी तरह जानूँगा तब बनाऊँगा। भाई अगर आपने छठी तक पढ़ लिया है तो आप पांचवी के विद्यार्थी तक को पढ़ा सकते हो, तो पांचवी तक की वीडियो बनाओ ना। आप पीएचडी वाले की क्यों बना रहे हो? आप एमए वाले क्यों बना रहे हो? आप बीए वाले क्यों बना रहे हो?
आप अगर दसवीं तक पढ़े लिखे हो तो नौवीं तक की वीडियो बनाओ, वो आपके कब्जे में है, उसको आप सिखा सकते हो। आप अगर ग्रेजुएट करे हुए हो, बारहवीं तक पढ़े बीए करके आए हो तो बारहवीं तक की बनाओ। तो जितनी जानकारी में परफेक्शन आ चुका है वो बनाओ। छोटे बच्चों के लिए भी तो बनानी है, महिलाओं के लिए भी तो बनानी है, जो आपसे भी कम जानता है उसके लिए भी तो बनानी है। तो शब्दों का चयन बिल्कुल ऐसा करना जैसे बोलते हैं। जैसे मैं बोलता हूँ, मैं हिंदी भी इस्तेमाल करता हूँ, उर्दू भी करता हूँ, जो भाषा आती है वो करता हूँ। मैं कोई यहाँ कोई साहित्यकारी वाली भाषा नहीं करनी, हमें तो बात पहुंचानी है, हमने कोई वहाँ विद्वता दिखानी है, हमने क्या ये दिखाना है कि हमें उर्दू की शायरी इतनी बढ़िया आती है, हम तो अंग्रेजी इतनी बढ़िया जानते हैं, हम तो हिंदी इतनी बढ़िया जानते हैं, हमने क्या करना उसका? हमने तो बात पहुंचानी है, जैसे पहुँचे वैसे पहुंचानी है। बात पहुँचाने वाला जो मीडिया होता है वो असली मीडिया मैन है। तो आपको इसमें ये भी नहीं देखना है कि साहित्यिक है। तो प्रैक्टिस कैसे करनी है, आप एक कागज पे अपना लिख लीजिए कि जो जो आपने हिंट बनाए हैं, जो जो चीजें आपको समझ में आती हैं वो कागज पर लिख लीजिए। और कागज पर लिख के उसकी एक बार प्रैक्टिस कीजिए, दो बार कीजिए, तीन बार कीजिए, कमरे में कीजिए, छत पे कीजिए, बाथरूम कीजिए। आपके बच्चे आपके ऊपर हंसे तो आप भी हंस पड़िए, कोई बात नहीं, शुरू में ऐसा ही होगा। उसके बाद जब दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर आपको दोबारा प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर तो आप सोते सोते भी वीडियो बना देंगे। शुरू में पहली वीडियो में दिक्कत आएगी, पहली वीडियो सात दिन में बनेगी तो दूसरी तीन दिन में बन जाएगी, तो तीसरी वीडियो दो दिन में बन जाएगी, तो चौथी वीडियो एक दिन में बन जाएगी, तो फिर एक दिन में दो वीडियो बनेंगी, तो फिर एक दिन में दस वीडियो बन जाएँगी, फिर तो चलते चलते वीडियो बना दोगे, ऐसी वीडियो बन जाएगी। और जितना ज्यादा जितनी जल्दी बना दोगे उतनी जल्दी हम बहुत जल्दी जीत जाएँगे। क्योंकि आप एक वीडियो बनाते हो तो लाखों रुपए का काम करते हो, 500 आदमी तक पहुँच गए तो कई लाख रुपए कमा लिया आपने समाज के रूप में। वैसे तो नहीं मिलेंगे, वैसे तो जो देगा यूट्यूब देगा, तो फेसबुक भी पैसा देता है। फेसबुक के पेज पे भी ये वीडियो डालो, यूट्यूब पे भी डालो, फेसबुक पे अपने पेज पे भी डालो, इसको ट्विटर पे भी डालो, बच्चों से सीख लो, यूट्यूब से सीख लो। जीतना है तो, और अगर जीतना नहीं है तो भैया जूम पर आओ, गप्पे मारो और अपना निकल जाओ। जूम पे आओ, गप्पे मारो, निकल जाओ। तो बात सिर्फ 180 आदमी तक पहुँची, तो 180 आदमियों से क्रांति नहीं होती। 180 आदमी क्रांति कर सकते हैं, मगर 180 आदमियों से क्रांति नहीं हो सकती। 180 लोगों ने सुना बात को, बहुत अच्छी बात लगी, घर जाके सो गए, कल फिर आ गए, फिर सुनी, फिर सो गए, फिर फिर सुनी, तो 180 के 80 रहे। मगर 180 आदमी अगर इस बात को मल्टीप्लाई करते हैं, वीडियो आगे भेजें, खुद वीडियो बनाएँ, ऑडियो बनाएँ, तो 180 मल्टीप्लाई बाई 180 मल्टीप्लाई बाई 180 मल्टीप्लाई बाई 180, तो, तो लाखों हो जाएँगे एक महीने के अंदर, तो करोड़ों हो जाएँगे एक महीने के अंदर। जिस बात को पहुँचाने के लिए मेन मीडिया को 100 करोड़ रुपया देना है, उस बात को एक सौ बयासी आदमी पहुँचा सकते हैं, तो 100 करोड़ कमा लिया हमने। तो हमने 100 करोड़ रुपए उनके छीन लिए हमने, और उन्हीं के सिस्टम से, उन्हीं का जूम है, उन्हीं का यूट्यूब है, उन्हीं का फेसबुक है, हमारा तो बस नेट है और हमारा मुँह है और कुछ नहीं हमारे पास। और हम तो भाई भूखे नंगे कर रखे हैं, इसका इस्तेमाल करेंगे तो हमारे तो टोपी भी आ जाएगी, चश्मा भी आ जाएगा, हमारी जैकेट भी आ जाएगी, बाबा साहब की कृपा से सब कुछ आ जाएगा।
इसलिए इस काम को करना ही है, इसमें हिचक नहीं है। और ये काम पानीपत की मीटिंग में पास है, इसके लिए देर ना ना करें। कोई हरियाणा, कोई हरियाणवी में बना सकता है तो हरियाणवी तक महिलाओं बच्चों तक बहुत बढ़िया पहुंचेगी वो। जो कन्नड़ में बना सकता है तो कन्नड़ वाला पहुंचेगा, जो तमिल में बना सकता है तो तमिल में पहुंचेगा, तेलुगु वाला तेलुगु में पहुंचेगा, तो मराठी वाला मराठी में पहुंचेगा, तो गुजरात वाला गुजराती में पहुंचेगा। बनानी तो शुरू करो भाई, बनानी तो शुरू करो। हम नहीं बनाएँगे तो कोई बनाने नहीं आएगा और हमको कोई ट्रेनिंग देने भी नहीं आएगा, क्योंकि हमें कौन ट्रेनिंग देगा भैया? हमें ट्रेनिंग दे के कौन अपनी मौत इन्वाइट करेगा? हम अगर ट्रेंड हो जाएँगे, हम अगर सीख जाएँगे तो फिर झाड़ू कौन लगाएगा? तो झाड़ू वो लगाएगा जो ट्रेन नहीं है, तो हमें तो झाड़ू लगानी नहीं है। इसलिए हमें वीडियो बनानी है, हमें प्रचार करना है, हमें तंत्र करना है। ये बहुत जरूरी है क्योंकि हमें जुड़ने और जोड़ने के लिए हमारा ये माध्यम सबसे अच्छा है। अगर आप ध्यान दो तो यहाँ जो लोग आते हैं वो कहते हैं जी हमने आपका वीडियो सुना और उस वीडियो में हमने ये बात अच्छी लगी, हम जुड़ गए। तो जब 180, 200, 300, 500, 700 वीडियो जाएँगी तो कितनी तेजी से हम मल्टीप्लाई होंगे। बहुत बड़ा फायदा होने वाला है और फ्री में होने वाला है। इससे पहले कि ये चैनल पेड हो जाएं, बंद हो जाएं, धड़ाधड़ धड़ाधड़ इसका फायदा उठाइए। कुछ नहीं करना, आपने जो समझे है वो, वो बताइए। जिद्द है जुड़ने की, जुड़ेंगे, जीतेंगे। जितनी जल्दी जुड़ना है उतनी जल्दी हमें जोड़ने के लिए इन संसाधनों का इस्तेमाल करना है। ये हमारी मजबूरी भी है और इसको आप शौक बना लीजिए मजबूरी को। आपका चेहरा जाएगा, लोग आपको सड़कों पर पहचानेंगे, कहेंगे आर के बौद्ध जी आपको कहीं देखा है। मुझे कहते हैं लोग आपको कहीं देखा है, तो मैं कहता हूँ हाँ मैं नेपाल में रहता हूँ। तो कहते हैं नेपाल तो मैं गया नहीं मगर मैंने देखा है, मैं जानता हूँ कि वीडियो वाला है, वीडियो देखा है। तो चूंकि हमें अपना काम करना है इसलिए पहचान हमारी बढ़ जाए कोई बात नहीं, मगर हमारा जो उद्देश्य है, जो हमारा मिशन है, जो हमारी वॉइस है, जो हमारा आवाज है, जो हमारे महापुरुषों की आवाज है, जिसके हम प्रवक्ता हैं, जिसके हम स्पोक्स हैं, वो काम होना चाहिए। और स्पोक्स का तो काम ही होता है स्पोक यानी बोलना, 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 यही काम हमें सीखना है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.